अ Smith आई? असला अलेकों दोस्तों मैं हम एन्मसिन और आप देखे रहें है nehmeosáovar TV अबिर आपको भी इंट्रसरा है गेमिंग में गेमीशिस फयानी और वब देखगी है और आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बैल अकड प्रेस करठ के लिए सब से पहले लेटिस वीडियो देखने के लिए और जो बेल का नोटिफिक्केशन है। lunarकरवि利्डियो लेटिस दो को देखने को मिल सके पर हमारी वीडियो को लाइक और शेर भी कर सकते हैं और आप उम्हारी वीडियो को last देखिए अ ताकि आपको वीडियो की मुकमल इफ्रमेशन मिल सके तो चलिए दोस्तो आज की वीडियो के तरफ चलते हैं तो आज का जो गेमिंग PC है जो हम विल्ड करेंगे दोस्तो वह एक यूजड जो के मार्कीट से आपको आफ-लान ब्रेंड़ सिस्टम मिल जाती है अची कंडिशन मे इसको हम गेमिंग PC के तौर पर कनवर्ट कर लेंगे और इसको ऐसा गेमिंग शन की तोलो पे भी हम यूजड कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो देख लेते हैं कि ये कौन सा PC हम जो आज गेमिंग PC के तौर पर कनवर्ट कर लेंगे तो ये दोस्तों basically HP का Z2010 Workstation Series का एक PC है जो के हम इसको gaming PC के तोर पर convert कर लेंगे और इसमें आपको by default जो configuration है वो Intel के Core i series के processor देखने को मिल जाएंगे और साथ ही आप इसी machine के ओपर Xeon series के processor भी लगा सकते हैं तो basically इसमें आपको दो तरह के processor देखने को मिलेंगे Xeon series के processor भी देखने को मिल सकते हैं और Core i3, Core i5 और Core i7 के processor भी देखने को मिल सकते हैं Xeon series के processor इस machine के उपर आप लगा सकते हैं वो दोस्तो E3 1225 से लेके Xeon E3 1280 तक आप इसको लगा सकते हैं यह सारे के सारे quad core processor है और Hyperthreading के साथ जाते हैं और इसके साथ आपको 8MP की cache में भी देखने को मिल जाती है इसके साथ दोस्तो जो core series के processor है जो आप इस machine HP-Z 210 के उपर लगा सकते हैं तो वो Core i3 से लेके Core i3 2100 से लेके Core i7 2600 series तक के आप इसके उपर processor जो हैं वो लगा सकते हैं तो आज दोस्तो हम इसके उपर HP-Z 210 के उपर Core i5 i5 2500 series का जो processor है वो लगाएंगे जो के 2.3 GHz की base frequency के साथ आता है और इसके उपर आपको जो cache memory है वो भी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है और उसके लावा इसके जो TDP है वो मैं आपको यहां पर in detail बता देता हूं और यहां पर दोस्तो यह जो 32 nm के processor architecture के साथ आता है और 3.3 GHz की base frequency के साथ आता है इसकी maximum turbo frequency आपको 3.7 GHz तक मिल सकती है 6MV cache memory आपको देखने को मिल जागी और साथ ही आपको 95 Watt की DDP देखने को मिल जागी और 32 GB तक की आप RAM इसके उपर लगा सकते हैं आपको देखने को मिल जाएंगे और 850 MHz इसकी base frequency है और जो graphics maximum dynamic frequency आपको 1.10 GHz तक देखने को मिल जाएगी और maximum आप 2 GB तक के graphics जो है इस जो built-in जो graphics है इसके उपर आप 2 GB की जो graphics की RAM है वो आप use कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों अब हम इसके system की overview की तरफ चलते हैं तो यहां पर आपको जासा की आप दे सकते हैं HP Z210 के उपर आपको basically सबसे पहले एक DVD writer देखने को मिल जाएगा इसके बाद HP की नीचे branding है उसके साथ ही आपको पावर बटन देखने को मिल जाएगा और यहां पे ईड़क। 3.0, और 2 USB 2.0 की port देखने को मिल जेगी फरेंट पे और साथ ही आपको headphone jack और Mac का jack देखने को मिल जाएगा अइसके लावर याँ पर इसके लावा यहां पर फायवार की port भी देखने को मिल जाएगी आपको Output के उपर Motherboard के अगर नजर डाले हैं यहां पे आपको दो PS2 के Connector देखने को मिल जाएंगे जिसके उपर आप Keyboard और Mouse लगा सकते हैं अगर आपके पास PS2 के Connector वाले जो PS2 Connector वाले अगर आपके पास Keyboard और Mouse मजूद हैं और नीचे आपको DVI Port देखने को मिल जाएंगे और इसके नीचे आपको एकक दिस्प्ले पर देखने को मिल जाएंगी ओर यहां पे आपको Do USB 2.0 की ठीको अगे çaousay भी पोसें क़िसरद्ट यहां और उसके नीचे आपको एक हेडफन जाएंग और माईक देखने को मिल जाएगा और साथ ही एक हीट वेंटीलेशन का फैन भी है वह देखने को मिल जाएगा जो इसकी हीट हे el इसेट्म करते है और उससे आपको पीसी है वो काफी स्टेबल कंडिशन के अंदर रन करता है और उसके लावा इसके अंदर आपको एक्सपेंडिबिली की ऑप्शन भी काफी ज़रा देखने को मिल जाएगी और अब हम दोस्तों इसको अगर इनर्वियू का लें तो यहां पे आपको 400W की एच सेरीस का प्रिसर है वो हमने चूज किया है जो काफी एची परफॉर्मस आपको गेमिंग के अदर भी प्रवाइड कर देगा और अवर राल जो मल्टीटास्किंग और क्वट्र की अपनी प्रफॉर्मस होगी तो उसके लिए भी काफी एची परफॉर्मस आपको की स्पीड वाली और उसके बाद दोस्तों यहां पे आप अग्जास्ट फैन आप को देखने को मिल जाएगा और साथ ही हम एक्सपेंडिबिलिटी की यह आप ग्रेडेशन की फिसलिटी की इसके ओपर देखने को मिल जाएगी एक आपको PCI Express 4 की देखने को मिल जाएगी और 2 आपको PCI Express 1 की सलोट से और वो देखने को मिल जाएगी और साथ ही आपको PCI की जो सिंपल अपको देखने को मिल जाएगी तो आप यहां पे कोई भी डवाइस है जैसे डेडिकेटर ग्राफिक कार आप इसके उपर लगा सकते हैं साउंड कार लग सकते हैं at the same time और एक आप SSD भी लगा सकते हैं तो यह बेसिकली टोटल इस सिस्टम बर दोस्तों अब हम लेख लेते हैं कि हमने इसके उपर कौन-कौन से जो कंपोनेंट्स हैं वो अपग्रेड करने हैं बेसिकली यह दोस्तों जो बाई डफॉल्ट जो कंफिग्रेशन है इस वो आपको built-in की देखने को मिल सकता है और dedicated graphic card अगर आप इसके अंदर लगा होगा पहले से तो वो भी more than 256 mg से ज्यदा नहीं होगा तो वो आपको वैसी performance देगा जैसी हम gaming pieces expert करते हैं तो यहां भी दोस्तों basically हम सबसे पहले इसका जो प्रोसेसर है वो अपग्रेड करेंगे और इसमे core i5 2400 series यह 2500 series का processor है वो इसके अंदर लगाएंगे जो के आपको काफी अची performance प्रोवाइड कर देगा और उसके बाद दोस्तों इसका जो next component है वो जो हम upgrade करेंगे अब वो इसकी RAM होगी अगर तो यह आपको 8GB RAM के साथ मिल जे फिर तो well enough है अगर आपको 4GB RAM के पर होगी और से हम काफी अची multi-tasking भी कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों जो next component होगा वो हमारा इस PC के उपर वाइड़ पार्ट हमें 500GB से कम hardest मिलती है तो वह भी हमें upgrade करने पड़ेगी और minimum हमें 500GB की C ग्रेट की हाड ड्राइव है Barracuda 72 RPM वाली उसके साथ जाना पड़े गा और यहां के यह सिक्स जीपी पीएस तक आप डेड़ा ट्राइड परवाइड कर देगी और 32 MP की cash memory भी आपको परवाइड कर देगी और storage के हवाले से इसकी परफॉर्मस है वह काफी अच्छी वह consider की जाती है लेकिन SSD से तो कम ही होगी लेकिन उसके लावा यह reliability की सिस्टम के अच्छी जी 210 वर्क स्टेशन सीरिस के उपर आप SSD लगा के तो इसकी मजीद जो परफॉर्मस है वो बूस्ट अप कर सकते हैं और वैसे भी जो यह सिस्टम होते हैं दोस्तों HP की तरफ से जो के वर्क स्टेशन सीरिस के अंदर आते हैं HP Z210 जैसा कि हमने पहले भ इसके जो वर्क स्टेशन हैं HP के उनको भी हमें गेमिंग PC की स्टवर्ट किया हूँ और उनकी जो परफॉर्मस है वो काफी ज़दा अमेजिंग हमें देखने को मिली है और हमारे जो वीवर्स हैं उनको पसंद किया है तो यह उससे अगली सीरिस का मॉडल है 200 HP Z210 इसको भी एक डेडिकेटर ग्राफिक का लाजमी चाहिए ही होगा तो यहां पे हम दोस्तों MSI का R7 370 जो ग्राफिक काड़ा वो यूज़ करेंगे तो कि जो 2GB RAM के साथ आता है और यह इसका एक 4GB RAM वाला विरियंट भी आपको देखने को मिल जागा लेकिन हम यहां पे बजट वाइस 2GB RAM वाला विरियंट जो MSI R7 370 का वो यूज़ करेंगे और गेमी के अंदर काफी चीप परफॉर्मस आपको प्रवाइड कर देगा यह बैसे के लिए 256 वाला ग्राफिक काड है और यह GDDR 5 RAM के साथ आता है और उसके लाबा यहां पे आपको दो DVI पोर्ट देखने को मिल ज इसके लावा यह Direct X12 को भी सपोर्ट करता है Crossfire Ready है और Advanced Thermal Design इसके अंदर यूज़ किया गया है और उसके लावा जो AAA titles हैं दोस्तों आज के modern जो है 2019 की यह तमाम titles को run करने की capability लगता है जिसमें Far Cry 5 भी शामल है Battlefield 5 शामल है और उसके लावा जो Warships टाइप games होती है वह भी इनक स्पोर्स टाइक जो तमाम games है उनको भी यह run करने की capability रखता है और इसके उपर आप काफी अच्छी FPS की रेशो की पर आप गेमिंग कर सकते हैं जिसके अंदर 720p से लेके 1080p के उपर भी आप काफी अच्छी जो gaming है medium to high setting के उपर आप इसके उपर perform कर सकते हैं और आपको FPS की इसके उपर आप इसके उपर आप मोर दन 60fps के उपर भी आप इसके उपर गेमिंग के एक्स्पिरियंस जो एंजॉय कर सकते हैं और इसके उपर आपको वीडियो डिटिंग और वीडियो रेंडरिंग की जो performance है वह भी आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी और आप इस काड़ आपको लाजमी चाहिए होगा अगर आप इसको एक प्रॉपर गेमिंग मेशीन के तौर पे करना चाहते हैं तो अब दोस्तों हम इसके बज़ट की बात कर लें दोस्तों तो यहां पे अगर तो यह विड़ाफिक काड़ अगर आपको यह मिलता है परचेस करते हैं औ इसके बाद अगर दोस्तों यहां पे आप डेडिकेटर ग्राफिक कार्ड के साथ जाते हैं और आप इसको ऐसको गेमिंग पीसी के तौर पे करना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको जो एट साथन रोपीस की मोर कॉस्ट है वो भी एड़ इसके अंदर करनी पड़ेगी तो यह आलमोस्ट आपको तकरीबर ऐटहरा से बीस जार के अंदर कास्ट कर जाएगा और अठहरा से बीस जार के अंदर आपको गेमिंग पीसी जो है वो आपका रेडि हो जएगा जिसके उपर आप अच्छी खासी जो गेमिंग एक्सपिरियंस और इंज्वाय कर सकते हैं तो medium तो high setting के उपर और इसको आप video rendering, video editing machine भी यूज़ कर सकते हैं और as a streaming machine भी यूज़ कर सकते हैं और as a YouTube के लिए अगर आप videos या कोई content बगर आप बनाते हैं तो उसके लिए भी आपको ये machine जो है काफी ज़दा help दे सकती है तो ये दोस्तो आज की video थी basically जो के हमने Z210 का जो एक branded system है उसको हमने gaming PC के तौर पर कर्वाट कर लिए है तो आयाब दोस्तो आपको आज की video पसंद आई होगी आप मुआने चैनल Moses of a TV को सबस्क्राइब कर लिए और जो बेल का notification है दोस्तो आपको आपको सबसे पहले हमारे तब से latest video जो है वो देखने को मिल सके हैं उसके लाब हमारी videos को like और share भी कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई video के साथ अपने लिए take care, Allah आफ़ेश